नमस्कार, नारद संचार सकारात्मक सुर्खियों में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हिंदी पंचांग के अनुसार आज मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की तृतीया दिन है, बृहस्पतिवार है, विक्रम संवत 2077 है और ग्रेगर कैलेंडर के अनुसार अंग्रेजी तारीख 3 दिसंबर है, जो वर्ष का तीन सौ सैंतीसवां दिन होता है और साल में अभी 28 दिन बाकी हैं। 3 दिसंबर के इतिहास की बात हम करते हैं। वायसराय लॉर्ड विलियम बेंटिक ने भारत में आज ही के दिन सती प्रथा पर रोक लगाई थी। सती कुछ पुरातन भारतीय समुदायों में एक प्रचलित एक ऐसी धार्मिक प्रथा थी जिसमें किसी पुरुष की मृत्यु के बाद उसकी पत्नी उसके अंतिम संस्कार के दौरान उसकी चिता में स्वयं ही प्रविष्ट होकर आत्महत्या कर लेती थी। अठारह में अंग्रेजों के द्वारा भारत में इसे गैरकानूनी घोषित किए जाने के बाद यह प्रथा प्रायः समाप्त हो गई थी। और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल स्थित यूनियन कार्बाइड कीटनाशक संयंत्र से जहरीला गैस का रिसाव हुआ। इस हादसे के दौरान कई हजार लोगों की मौतें हुई, जबकि घायल होने वाले लोगों की तादाद भी काफ़ी लाखों में थी। इसे दुनिया की सबसे भीषण औद्योगिक त्रासदी माना जाता है और ये दिन काफ़ी लोगों की काफ़ी इसमें मृत्यु हुई थी। इसी दिन हमें देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के रूप में एक महान शख्सियत मिली। डॉक्टर प्रसाद का जन्म 3 दिसंबर अठारह सौ चौरासी को हुआ था। वे भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के प्रमुख नेताओं में से एक थे। उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में प्रमुख भूमिका निभाई। उन्होंने भारतीय संविधान के निर्माण में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। राष्ट्रपति होने के अतिरिक्त उन्होंने भारत के पहले मंत्रिमंडल में 1946 एवं 1947 में कृषि एवं खाद्य मंत्री का दायित्व भी निभाया था। हर साल 3 दिसंबर को दुनिया में विश्व विकलांगता दिवस भी मनाया जाता है। इस दिन को मुख्य रूप से दिव्यांगों के प्रति लोगों के व्यवहार में बदलाव लाने और उन्हें उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करने के लिए मनाया जाता है। उन्नीस सौ बयानवे के बाद से ही दुनिया भर में विश्व विकलांगता दिवस मनाया जा रहा है। रुक करते हैं आज के समाचारों की सकारात्मक सुर्खियों की ओर। भारत और रूस ने मॉस्को में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद से संबंधित मुद्दों पर विचार विमर्श किया। दोनों पक्षों ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के एजेंडे में हाल के घटनाक्रम के बारे में विस्तृत चर्चा करी और दोनों देशों ने आतंकवाद के खिलाफ राष्ट्रीय मंचों पर सहयोग को और मजबूत करने पर सहमति व्यक्त की। केंद्र सरकार ने देश में कृषि क्षेत्र के सुधार और किसानों की आय को बढ़ाने के लिए बहुत कदम उठाए हैं। सरकार ने इस दिशा में तीन नए कृषि कानून लागू किए, जिनमें से किसानों की उपज के में व्यापार और विपणन, संरक्षण और सुविधा अधिनियम 2020, कृषक सशक्तिकरण और संरक्षण मूल्य समझौता एवं कृषि सेवा अधिनियम 2020 शामिल है।
कर्नाटक में नाबार्ड के क्षेत्रीय कार्यालय और भारतीय स्टेट बैंक ने जल संभर विकास और जनजातीय विकास परियोजनाओं के लाभार्थियों को रियायती दरों पर वित्तीय सुविधा देने के लिए एक समझौता किया है। इसका लक्ष्य कर्नाटक के 28 जिलों में 260 किसान संगठनों के लगभग पैंतालीस हजार लाभार्थियों की सहायता करना है। इनमें स्वयं सहायता समूह भी हैं और संयुक्त उत्तरदायी समूहों की लगभग आठ से आठ हजार लोग को शामिल किया जा रहा है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि फिल्म जगत के दिग्गजों का अनुभव नोएडा के पास विश्व स्तरीय फिल्म सिटी विकसित करने में महत्वपूर्ण साबित होगा। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में फिल्म सिटी स्थापित करने का विचार एक भारत श्रेष्ठ भारत के सपने को साकार करने की दिशा में एक नई पहल है। उत्तराखंड डाक टिकट विभाग ने फाइव स्टार ग्रामीण डाक योजना की शुरुआत करी है, जिससे यह मुख्य रूप से सुदूरवर्ती ग्रामों में सार्वजनिक जागरूकता और डाक उत्पादों और सेवाओं तक पहुँचने में मदद करेगा। इस योजना के तहत विशेष रूप से सभी डाक टिकट और सभी डाक उत्पादों और सेवाओं को ग्रामीण स्तर पर उपलब्ध कराया जाएगा और मार्केटिंग कर प्रचारित किया जाएगा। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए आयुर्वेद, योग और प्राकृतिक चिकित्सा प्रणालियों के तहत डे केयर थेरेपी केंद्र सुविधा का एक प्रस्ताव को मंजूरी दी है। इस योजना के तहत डे केयर थेरेपी केंद्र में रहने की एक छोटी अवधि के उपचार की प्रक्रिया है। कुछ घंटों से लेकर एक दिन के समय तक सीजीएचएस लाभार्थियों को उपलब्ध कराई जाएगी। फिलहाल इसे दिल्ली और एनसीआर में प्रायोगिक तौर पर शुरू किया जा रहा है। और केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने मातृभाषा में तकनीकी शिक्षा प्रदान करने के लिए रोड मैप तैयार करने के उद्देश्य से कार्यबल का गठन किया है। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि किसी भी विद्यार्थी पर कोई भाषा थोपी नहीं जाएगी, लेकिन उनको सक्षम बनाने के प्रावधान जरूर किए जाएँगे, जिसको लेकर कोई भी होनहार विद्यार्थी इसीलिए तकनीकी शिक्षा से वंचित न रह जाए क्योंकि वो अंग्रेजी भाषा जानता ही नहीं। उन्होंने कहा कि सभी हितधारकों द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के प्रभावी क्रियान्वयन के लिए सम्मिलित प्रयास किए जा रहे हैं और पंजाब में अब ग्रामीण परिवेश के छात्रों को स्मार्ट शिक्षा हासिल करेंगे। पंजाब सरकार लगभग 1500 और सरकारी स्कूलों को स्मार्ट बनाने जा रही है। इसमें गाँव के और शहरों के सरकारी स्कूलों को शामिल किया गया है। शिक्षा विभाग ने इन स्कूलों को चिन्हित कर एक कार्य योजना पर काम शुरू कर दिया है और साथ ही मध्य प्रदेश में भी विद्यार्थियों के जीवन कौशल सिखाने और उनकी रुचियों को विकसित करने व मार्गदर्शन प्रदान करने के उद्देश्य से प्रत्येक साल में यूथ क्लब का गठन करने का निर्णय किया गया है। इस यूथ क्लब को ओजस क्लब के नाम से जाना जाएगा। आज के लिए इतना ही। कल फिर सुबह आपसे मुलाकात करते हैं। तब तक आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।